मेरे प्यारे विद्यार्थियों आप सब कैसे हैं मुझे आसा है आप लोग अच्छे से स्टेडी कर रहे होंगे आज मैं आपको कलास 10 का हिस्टरी चेप्टर वन का आती लगू उतर ये प्रसन बताऊंगा जो आप अच्छे डंग से सीख जाईएगा आपके अपनी भासा में रहेगा तो आई आज मैं हिस्टरी का चेप्टर बन आती लगू तर ये प्रसन करते हैं तो नंबर एक में आपका कोश्चन है पूंजी बाद क्या है पूंजी बाद क्या है अंसर देखिए पूंजी बादी एक और्तिक पदती है जिसमें पूंजी के निजी स्वामित्व उतपाधन के साधनों पर व्यक्तिगत नियंतरन स्वतंत्र अधोग की परतियोगता और उपवोगता द्रब्यों के अनियंत्रित वित्रन की विवस्ता होती है वो पुझिवाज गालाता है अगला प्रस्ण आपका है जी खूनी नभीवार क्या होता है खूनी नभीवार क्या है तो अंसर देखिए आप खूनी नभीवार 22 जनबरी 1905 के रूस की जार सेना ने सांतिपूर्ण मजदूरों ततक उनके बीवी बच्चों के एक जुलूस पर गोलिया बरसादी जिसके कारण हजारों लोग की जान गई और इस दिन चुकी रवीवार था इसलिए इसे खूनी नभीवार के नाम से जाने जाता है यह बहुत इंपोटेंट कोश्चन है दो नंबर अगला प्रस्ण के तीसरा अक्टूबर की करांती क्या है बड़ा अच् उसकी सत्ता पर कामजा कर लिया इस घाटना को इतिहास में अक्टूबर की करांती कहा जाता है क्योंकि उस दिन पूराने कैलेंडर के अनुसार 25 अक्टूबर की तारिक थी और यह चार नूमर प्रस्ण सर्वहारा बर्ग किसे काते हैं अंसर खेतियर क्रीशक मजदूर एब सयनिक और किसी भी समाज के सर्वहारा बर्ग कहलाते हैं जो अर्थविवस्ता के पर्थम सेक्टर से जुड़े होते हैं अगला प्रस्ण आपका देखिए क्रांती के पुर्व क्रांती के पुर्व किसानों की स्थिति कैसी थी क्रांती से पहले यहां पे इस्थिति कैसी थी बताईए तो अंसर देखिया आपे रूस में जनसंक्या का बहुं संक्या क भाग क्रीशी थे परंतु उनकी स्थिति अत्यंत दैनियत थी क्रिसी दस्ता समाप्त कर दी गई थी और यहाँ पर आप दखिए अंसर इसका परंतू किसानों की स्थिती में कोई सुधार नहीं हुआ उनके पॉस पूंजी का अभाव था और करों के बोज से दबुए थे उनके पॉस खेती करने के लिए पूंजी नहीं था और उन पर कर्द होल था इनी के बजों से वहां पे दिक्कत थी किसारों की तो मुझे आसा कि आपको वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा मिलते हैं आ